नए भवन पे कभी ऐसा द्रिश्य देश और दुनिया को देखता ना पड़े। गर्मा गर्मी में भी विशय को बहुत सुन्दर तरीके से संबाल लेते हैं, आगे बढ़ते हैं और इसी से लोगों का दिल भी चीतते हैं। आनुसाशन का खून बंग कर दिया गया संग को कैसा चड़ा जनूर। देश्वासियों की उमंग है, जो देश्वासियों के संकल्प है, उसको साधा करने का सबसे सही इंस्टिटूशन है, लोगतंत्र को जीवित रखने का, लोगतंत्र को और मस्बूत बनाने का, अगर कोई सबसे बड़ा एक प्लाटफॉर्म है, तो वो हमारा संसद है. मान्या सभापती जी, इस देश के जनता, 140 क्रोड लोग, हमारे लोगतंत्र को मजबूत बनाते हैं, उसको सफल बनाते हैं. भारत की जो लोगतंत्र की प्रडाली है, वो स्वदेशी आधार पर बनी वी हैं. इसलिए, जब गुलामी से अलग-अलग देश मुक्त हुए, तो बहुत कम बड़े देश हैं, जो आज भी लोगतंत्र के रूप में हैं, अधिकांच देशों में लोगतंत्र टिक नहीं पाया, अलग-अलग प्रकार की समस्या हैं. पर इतने बड़े देश में, गुलामी के बाद भी लोगतंत्र दिनों दिन मजबूत होते जाना, यह हम सब का सवभाग्य भी है, और उसमें दोनों सदनों ने बहुत बड़ा योगदान दिया है. भारत जिसको हम सब लोगतंत्र की जन्नी मानते हैं, इसमें पुराने वेदिक टेक्स में भी जाते हैं, तो वहाँ भी यह शब्द देखने को मिलते हैं. सभा, समिती, संसग, यह शब्द हजारों साल पहले भारत में कहे जाते थे, इस्तवाल होते थे, सुने जाते थे, यह सिर्फ हमने शब्द नहीं यहां पे लिये हैं, उसकी आत्वा भी आज सदन में, लोगसभा, राजसभा में देखने को मिलती हैं, और मैं समगता हूँ कि उससे ज़्यादा हमें दूर जाने की जरुत नहीं, अभी अभी मानने अधक्षी, G20 की भारत की अधक्षता की सफलता की बात कर रहे थे, जो वसुदेव कुटोंबकम की भावना, पूरे विश्व में, कि हमारे लिए देश ही नहीं पूरा की अधक्षता बहुत सफलता पूर्वक अभी-अभी समापन हुई है, और लीडर समिट समापन हुआ है, और नवेंबर 30 को हमारी अधक्षता का समय पूरा होगा, हमने अवश्य पूरे विश्व में एक अमीट छाप छोड़ी है, भारत की अधक्षता की, भारत के नित्रत की, और प्रदान बंत्री नरेंद्र बोदी जी का जिस पकार से आगपूरे विश्व में, एक एकसेप्टेंस बनी है, उनकी लीडर्शिप के पती जो आस्था देखने को मिलती है, वो पूरे देश को, देशवासियों को गौर्यान मित करती है, बाने अधक्ष जी, कॉंस् जान सभा आयोजित हुई थी, उसमें भी जो डिबेट्स हुए थे, उसका स्थर बहुत उच्छा था, बहुत कुछ हमें उसमें पढ़ते हैं, तो देखने, सुनने को मिलते हैं, बड़े-बड़े लोगों ने उस समय, जब कॉंस्टिटोंट असेमली की डिबेट्स चल रह जाना, मानेश्री लोकनात मिश्रा जी ने उपोस किया था, कि दो सेकेंड चेम्बर की आवशक्ता नहीं है, एक ही चेम्बर बहुत हो था, लेकिन मानेश्री गुपाल स्वामी आहिंगर, भारत रतन डॉक्टर भीम राओ, आमबेटकर जी, और शदे सर्वेपली रादा जी ने भी इस बात को बल दिया था, इस बात का समर्थन किया था, कि दो सदन होने चीए, उच्छे सदन का अपना स्थान है, और उसी के बाद एप्रिल 1952 में, 1952 में, ये सदन बनाया गया, और इसकी पहली सभा, 13 मई 1952 को हुई, एक पिकार से 71 वर्ष का जो प्रवा है, उ राज्य सभा की समार्था ये अपेक्षा थी कि अच्छी चर्चा होगी, अच्छे डिबेट्स होंगे, और चर्चा और वारतालाब के माध्यम से, और एक पिकार से वाद विवाद से उपर उठकर देशत को सामने रखते हुए, राज्य सभा चलेगी, मानिया प्रदान मंत चाहिए सदन के बाहर हो, उन सब में एक चीज कौमन है, एक चीज पकी है, कि हमारा जो शपत है, देश की सेवा करने का शपत, और देश के हितों को रख्षा करने का शपत, हम सब उसको बहुत बल देंगे, सब उसको सरवुपरी रखेंगे, और मैं समझता हूँ, उसमें हम सभी ने अपना अपना दायतों अपने हिसाब से निभाया है, इस 71 वर्ष की प्रवा में कई सारे महनुभावों ने भारत की समयधान की रक्षा करने के लिए, भारत की लोग कंत्र की रक्षा करने के लिए, अपना अपना योगदान दिया, हमारे कई सारे वरिष्ट, चेर ध्यान में आते हैं डॉक्टर सर्वपली रादाकिष्टन जी, डॉक्टर जाकिर हुसेन जी, जस्तिस हिदायत उला, डॉक्टर शंकर दयाज शर्मा जी, श्री के आर नरायन जी, श्री भेरो सिंग शिखावच जी, हामेद अंसारी जी, श्री वंकिया नाइडू जी, और सदन को और नए आवामों तक लेके जाने में बहुत अच्छा योगदान दिया, विक्या नाइडू जी के तो बात याद आती रहती है, को कई बार ब्यंग भी करते थे, कई बार विशाय को बहुत अच्छी तरीके से संजारी का प्रयास करते थे, मुझे यादे एक बार उ अच्छी तरीके से चले और सदन में अच्छी चर्चा के माध्यम से हम देश की सेवा कर पाएं, बड़े-बड़े बुद्धी जीवी, बड़े-बड़े जन्ता के प्रतिनिदी, कई सारे हमारे मेंबर जो नॉमिनेट होते हैं, बहुत वरिष्ट महनुभावों ने सदन की गरिमा बढ़ाई है, और अपना अपना चाप छोड़ी है कि कैसे उनके समय में इस सदन ने काम किया, आज भी हमारे जो नॉमिनेटिट सदस्य हैं, एक से बढ़के एक अलग-अलग शेत्र में उन्होंने बहुत देश सेवा किया है, बहुत बड़ा योगदान किया है, और अलग-अलग प्रकार से चाए वो खेल की दुनिया से हो, चाए आर्टिस्सों फिल्म के दुनिया से, म्यूजिक के दुनिया से, ड्रामा की दुनिया से, अलग-अलग बड़े-बड़े महानुभाव ने इस सदन की गरिमा बढ़ाई है, मानिया ध्यक्षी, इस सदन में बह रखे जाएंगे, कई सारी डिबेट्स, बड़ी अच्छी इंट्रेस्टिंग डिबेट्स भी सदन में हुई है, चाहे वो अठल जी, अडवानी जी, सुश्मा जी की डिबेट्स हो यहां पे, चाहे वो डॉक्टर करंद सिंग जी या वीपी सिंग जी, चंद शेकर जी या ह हमारे वर्तमान में सदस्य पूर्व प्रदान मंत्री श्री देविक घोडा जी की हो, अलग-अलग बहुत महत्तोपून डिबेट्स में बड़े-बड़े महनुभाओं ने भाग लिया है, कई बार बड़ी fierce डिबेट्स होती थी, वादविवाद भी बढ़ जाता था, लेक लेके ये रहता था कि कैसे ना कैसे हम सब मिल के काम करें, एक बार एक बहुत गर्मा-गर्मी की डिबेट में मानिया अठल ब्यारी बाचपई जी ने एक अवान दिया था, कि हम सब रादनीतिक दल मिल-जुल के काम करें, अपने अलग-अलग जो सोच है, विचारदार हैं, उसको रखते हुए भी, हम रास्ता ढूंड के इसमें से आगे चलें, और देशित और जनरित के लिए हम अपना-पना काम करें, मुझे याद आते हैं, मन्य अध्यक्षी एक सदस्य थे, सीपी कॉम्मिनिस पार्टी के, श्रिपी राजीव, फिर जाके केरल में मंत्री बने, सीपी आएम के बड़े वरिष्ट नेता थे, बहुत ही अच्छी तैयारी करके आते थे समय, और नई-नई चीजें जो लगबग हम में से कई लोगों को ध्यान नहीं था, कि इस सदन की भी अधिकार शेत्र में पढ़ती हैं, ऐसे ऐसे नई-नई विशे, कई बार श्रिपी र जीव लाते थे, मैं उनको अभी भी मिलता हूं, तो अननदा आता है, चाहे केरल में हो, चाहे कभी वो दिल्ली आएं, और इसी प्रकार से, अगर हम सब एक दूसरे की आलोचना कर सकते हैं, हमारे में मतवेद हो सकता हैं, पर अगर हम मनभेद से उपर उठें, और मतवेद क शालीनता के साथ रखते हैं, तो मैं समझता हूं, कि जो हमारे पुराने सदस्यों ने यहां पे एक हमें उधारन के रूप में अच्छी अच्छी बाते दिखाई और वर्तमान में भी सदस्य एक प्रकार से मिलजुल के काम करने के पूरा कोशिश करते हैं, ये देश को बात रखी ती और मैं कोट करना चाहूंगा, ये उनीश सो पच्छपन की बात है, यह लगबग अडशट साल पहले की बात, आज भी सदन में गुंजे तो कितनी रेलेवेंट होगी, डॉक्तर रादकिश्टन ने कहा था, we want to maintain good name and dignity of this house. I do not want it to be said that sometimes these discussions suggest that we are not behaving like serious, responsible MPs, but rather like irresponsible, professional agitators. अलग-अलग तरीके से अपने वरिश नेताओं ने हमें बहुत कुछ सिखाया है, समझाया है, लेकिन मेरा विश्वास है कि हम सब की भावना और हम सब का मन यही बोलता है कि सदन अच्छी तरीके से चलके, इस देश में नई-नई चीज़ें कैसे इस देश को और आगे बढ अच्छी जाएं, इस अमरित काल में, जो माने प्रिदार मंत्री जी ने हम सब को एक आवाहन दिया है कि भारत एक विक्सित देश बने, उसमें हम सब का अपना अपना रोल रहेगा, विपक्ष का भी उतना ही एहम रोल है कि वो नियंतरन में रखे सरकार को, सरकार का रोल है कि वो नहीं नहीं कानून, नहीं योजदाएं, नहीं नहीं तरीकों से देश की दिशा और दशा आगे बदले और मुझे लगता है कि सभी माने सदस्य बली बाती अपनी अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का पूरा प्रयास कर भी रहे, आगे भी करते रहे कई बार अगर मेमरी में जाएं तो अटल जी की जो कविता सुनाने की आदत थी, कई बार वो कविता में चल पड़ते थे मानिया अरुण जेटली जी जो लीडर ओफ दी हाउस भी रह चुके हैं, उसके पहले लीडर ओफ दी ओपोजिशन भी रह चुके हैं, उनका कटाक्ष बड़ा शार्प होता था और अपने तरीके से बहुत विटीली, बहुत अच्छी तरीके से वो विशय को रखते थे, जैसे उन्होंने कहा था, इस पेकार के अलग-अलग उनके भी हमारे पास बहुत सुन्दर यादे हैं, मानिया वेंकिया नाइडू जी के टेलगू में प्रोवाप्स देने की आदत थी, बीच-बीच म अरगे जी भी आजकर शेरोशारी बहुत करने लग गये हैं, पर ये सदन की गर्मा रही है कि हम सब कई बार गर्मा गर्मी में भी विशय को बहुत सुन्दर तरीके से संभाल लेते हैं, आगे बढ़ते हैं और इसी से लोगों का दिल भी चीतते हैं, माने अद्रक जी मुझ में याद किया था गुलाम नभी जी का और प्रणबदा का मानिया पूर्व महमहीम राष्टपती जी श्री प्रणब मुकर जी का जो काम सरकार में रहते हुए एक विपक्षी सरकार गुजरात में थी, उस समय भी किस पकार से उन्होंने गुजरात के लोगों को कश्मीर से पुना वापिस जाने के लिए मदद की, जब आत्रगबाद चरम सीमा पे था, उस समय के जो अनुभव प्रणबंत्री जी ने यहीं से बताये थे, एक पकार से हम सब को एक संदेशा देता है कि हमने सबने अच्छी बाते याद करके अच्छी चीज़े करने के लिए अपना प्रयास करना चाहिए, प्रणबंत्री जी ने तो वास्तव में ये भी कहा था कि मैं सल्यूट करता हूँ, गुलाम नभी आजार जी को, और आगे भी मैं आपसे सला मशुरा करते रहूँगा, और यही एक मित्धता की भावना से हम सबी सतादल या विपक्ष, इस मित्धता की भावना से आगे भी काम करते रहेंगे, यह हमारा सब का विश्वास है, और एक मिकार से सदन की गरिमा उसी में होगी, कि हम देशित और जन्रित को अगर सर्वो पर ही रखते हैं, तो स्वभाविक रूप से सदन की भी गरिमा बढ़ते जाएगी, और अच्छा काम होते जाएगा, बसे मुझे याद आते हैं, जब मैं पहली बार मीडन स्पीच देने के लिए उठा था, मैं नया नया सदस्य था, जुलाई 2010 की बात है, और पूर्वप्रदान मंतरी मन्मोन सिंग जी जहां अब बैठे हैं, उसी के भाजू में नासिर हुसेन की सीट पे जहां त परसों तुम्हें, IRDA और सेभी का कुछ वाद विवाद चल रहा था, डॉक्टर मन्मोन सिंग प्रदान मंतरी थे, और प्रणवदा वित्त मंतरी थे, तुम्हें उसकी डिबेट को शुरू करना है, और मैं एकदम हिरान हो गया, दो ही दिन हुए थे मुझे सदन में हाए, शायर तब तक तो कुर्ता पजामा और जैकिट भी नहीं सिलवाया था, जब माया सिंग ने का कि दो दिन बाद तुम्हें ये डिबेट शुरू करनी है, और मैं भी थोड़ा परशान हुआ, मैं उसी दिर रात को भुबबह ही गया, क्योंकि सब्जेक भी मेरे ले नया था, इंशुरेंस या के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारीं थी, से भी तो समझता था फिर भी, तो वाद विवाद समझने के लिए पूरे दो दिन उस दिन से लेके अगले दूसरे दिन तक दिन रात रिसर्च करते रहा और पूरी समझी किया ये विशह है, क्या समस्या है, क्या विवाद है और इसके मुझे फाइदा भी हुआ उसमें मुझे कई चीजे मालूम पढ़ी कि जो निजी इंशुरेंस कंप्टियों की पॉलिसीज होती है वो कैसे एक तरफा होती थी उस समय मुझे विश्वा से अब तो बहुत बदलाव आ गया होगा पर नहीं नहीं इं कैसे वो हमारे खिलाफ का उद्भोकता के खिलाफ जाती थी और फिर मैंने मेडन स्पीच जो दी उस समय मेडन स्पीच में समय का सीमा नहीं होती थी तो लगबग 40-40 गंटे बेरत करके पढ़ाई की थी तो स्पीच भी लगबग 40-42 मिनित तक मैंने अपनी बात रखी पर उ उस समय के बायने वित्व मंतृ ने उस स्पीच के बाद जब डिबेट पे रिप्लाई कर रहे थे एक पर्कार से कुछ वाक्या ले कर दे में बात नहीं पूरा पढ़ना चाहूंगा पर उन्हों ने जिस परकार से मुझे एप्रिसेट किया जिस परकार से मुझे एंकरेठ क वो वास्तव में मेरे स्परन्ट में जिंदगी भर रहेगा और उस समय उनकी बात में जो भाव था जो एक प्रकार से एप्रीसेशन में उन्होंने कहा कि जिस प्रकार से मैंने विशाय को रखा था मेरी मेडन स्पीच में और पूरे सब्जेक को स्टडी किया था वो आगे चल कहा था, this is the chamber, this is the system where we agree to disagree, there will be divergence of views, there will be differences of opinion and through these divergences, through these differences of opinion, through discussion, we will arrive at a solution. ये उनका वाक्य मेरे लिए जिन्दगी बर एक प्रकार से दिशा दिखाता है कि कैसे हमने आगे चलके अपने अपनी बात भी रखती है, दूसरों की बात से भी सीख रहा है, मुझे याद आते है, डॉक्टर मन्मोन सिंग जी हैं सामने, एक बार एक cash for votes का scandal हुआ था, उसक मन्मोन सिंग जी ने उर्दू के शायर मिर्जा गालिब जी को quote किया था, हमको है उनसे वफा की उमीग, जो नहीं जानते वफा क्या है, और उसी समय तुरन माने सुश्मा सुराज जी जो उस तरफ बैटी थी, उन्होंने जवाब में कहा, कुछ तो मजबूरिया रही होंग कि यूही कोई बेवफा नहीं होता, यह जो भावना थी, दोनों तरफ, यह वास्तम में सदन के गरिमा बढ़ाती थी, और यह है जो चाप, मैं समझता हूँ, जो यादे हम यहां से लेके जब नए सदन, सदन के नए रांगन में जाएंगे, नए वास्तु में जाएंगे, मैं समझता हूँ, सभी प्रयास करेंगे कि और अच्छी तरीके से हम आपगे अपना-पना काम कर सकें, अटेल जी ने एक बार मई 1996-1996 में अपने भाशन में एक बहुत ही इतियासिक भाशन में कहा था, सत्ता का तो खेल चलेगा, सरकारे आएंगी, जाएंगी, पार्टिया बनेंगी, बिगडेंगी, मगर ये देश रहना चाहिए, इस देश का लोकतंत्र अमर रहना चाहिए, और मैं समझता हूँ कि हम सब दे कभी ना कभी रिकनसायल करना पड़ेगा कि परिस्तित्या बदली है, और हम कोई भी एंटाइटल नहीं, ये जो सेंस ओफ एंटाइटल में और अच्छा काम कर सकेंगे, छोटी-छोटी प्रतीक होते हैं, जैसे लाल बत्ती खतम कर दी गई थी सब मंत्रियों की, छोटी प्रतीक, लेकिन बहुत बड़ा मेसेज देश को, कि सेंस ओफ एंटाइटलमेंट किसी के लिए इस देश में अब नहीं चल सकते हैं, दोजार चौदा में हमारी सरकार बनी, वो भी एक अतियासिक मौका था कि पहली बार गेर कॉंग्रेसी सरकार पूर्ण बहुमत के साथ देश ने चुन के भेजी थी, कई सारे बड़े लैंडबार्क लेजिसलेशन्स पास किये गए हैं, सदन में दोजार चौदा से अभी त मैं समय तो कोई भी इस बात को इंकार नहीं कर सकता कि ये नौ वर्ष का समय एक बड़ा ट्रांस्फोर्मेटिव देश के बदलाव का समय रहा हैं, आज भारत विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्ता बनी है, मान्य प्रदान मंत्री नरेंद मोदी जी के न प्रदान में और हम सबने एक प्रकार से उस प्रवा में अप्राव वर्ष लोकतांतर के मनाएंगे, मान्य अद्रक जी जब हमने 5 अगस 2019 में आर्टिकल 370 और 35A को समाप करने का बड़ा इतिहासिक नेड़ा इस सदन में लिया, सही माने में एक प्रकार से देश को जोडने क देश को एक बनाने के लिए, जिस देश में हमारी सब की इचाती के एक सम्विधान रहे, एक ही कानून विवस्ता रहे, कानून विवस्ता सभी के लिए समानने रहे, और जो जो लाँ देश के अन्य अलाकों में लोगों को मिलते हैं, वो हमारे कश्मीर के भाई बहनों को भ दिन इस सदन के लिए एक बहुत ही यादगार और इतिहासिक दिन सदैव रहेगा एक पेकार से सरदार वल्लबाई पटेल की जो देश की एकता और एकजुता को मजबूत करने का तीवर इच्छा शक्ति थी इच्छा था काम था और प्रयास था उसको हमने उस दिन पूरी तर आरिकल 370 लगा ही था तभी उस समय के वर्तमान प्रदान मंतीजी ने इच्छा जाहिर की थी कि यह तो टेंप्ररी प्रोविशन है कुछ वर्षों में निकल जाएगा और कुछ समय लगेगा जम्बू कश्मीर को अपना खुद का भविश्य भारत के साथ अच्छी तरीके स बनाने में वो कुछ समय थोड़ा लंबा समय हो गया पर हम सब के लिए आनन की बात है कि हमने वो निन्डे 2019 में लिया मन्या अध्यक्षी कुछ ऐसी चीजें ध्यान आती है जैसे उत्राकंड 36 गड़ और जारकंड बनाने का विशय था कितने सुन्दर तरीके से लगबक सब की सर्वसमत्य से और एक साथ मिल जुलके ये तीन नए राज्यों बने तिन नए राज्यों को एक अपना अपने आगे का भविश्य थे करने का मौका मिला और कंसेंसिस के साथ पीसफुली ये डायलोग और डिसकशन के माद्यम से ये तीनों राज्य बने थोड़ा बहुत की बात है कि कुछ कई ऐसे विश्य होते हैं जहां पर हम ऐसी सर्वसमत्य नहीं बना पाते हैं और मैं समत्ता हूं कि उसमें भी हम शालीनता से अपनी अपनी बात रखके आगे चलें तो ज्यादा अच्छा रहेगा मुझे याद है मैं भी इस सदन में था जब तिलंगाना क नया राज्य बना वो द्रिश्य शायद एक भद्दे के रूप में बहुत खराब उधारन के रूप में इस देश के स्वरण में रहेंगे और मैं उम्मीद करता हूं कि आगे कभी हमारे नए भवन पे कभी ऐसा द्रिश्य देश और दुनिया को देखता ना पड़े माने अध्यक जी 2017 में एक एतिहासिक गुड्ज और सर्विसेस टैक्स जिससे वन निशन वन टैक्स स्थापे तुआ और ये इसलिए एतिहासिक कहता हूं क्योंकि लगबग एक पकार से इसमे भी सर्वसमत्ती से बना था पूरे देश की समत्ती देश के हर राज्य ने इसमे अपना-पना सयोग दिया और वियादी हाउज ऑफ एल्डर्स रिफ्लेक्टिंग दे स्टेट्स विशिज और डिजायर तो इस पकार से सभी राज्य मिलके हमारे पास ये प्रस्ताव लाए और वो जो 2017 का दिन है इतिहासिक मिडनाइट सेशन 30 जून पहली जुलाई के रात को 2017 में Central Hall में हुआ और आज उसका लाब पुरा देश अनुभा भी कर रहा है व्यापार उद्योग को नया बल मिला है बहुत तेज गती से देश आगे बढ़ रहा है कई सारे ऐसे निर्ने जो बहुत महत्वपूर्ण रहे Abolition of Private Purses वो एक विशेरा है जिसमें अलग-अलग व्यूपॉइंट्स थे और पार्लिमेंट में उसको पास करके बड़ा अच्छा सन्नेश दिया इसी प्रिकार से ट्रिपल तलाग को जब क्रिमिनलाइज किया उसका कानून 2019 में लाया गया हमारी बहने माताओं को अपना स अनमान मिला और एक बड़ा सिग्निफिकेंट रिफॉर्म का मेशर था जिसने जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को समाप करने के लिए अपना अपना योगदान दिया है और इसी प्रिकार से हमारी महिलाओं के समान के लिए ये सरकार तट पर रही है और लगा था एक के बाद एक देश में किये गए हैं right from the day one बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ से लेके आज तक और भविश्य में भी भारत हमारे बेहनों को और अच्छा सनमान मिले और अच्छा स्थान मिले हम अलरड़ी देख रहे हैं कि बड़े पैमाने बेहने काम में आ रही हैं they are joining the workforce और भारत की अ प्रयास हैं सबका इच्छा भी है मानिया अद्धक जी कुछ थोड़े खराब हमारे सामने उधारन भी हैं जिससे सीखने को मिला जैसे पार्लिमेंट पे जो अटैक हुआ था उससे हम सबको और ज्यादा चोकन्य रहना पड़ेगा और सुरक्षा के जो प्रयास किये जाते ह सुरक्षा हमारी और हमारे देश की आनबान और शान संभालने के लिए जो सुरक्षा कर्मी काम करते हैं मैं समचता हूं उसमें हम सबका भी योगदान हो हम भी कोपरेट करें और हम भी थोड़ा सेंस ओप इंटाइटलमेंट से उपर उठ जाएं तो शायद हमारी भी सुरक अच्छा और अच्छी हो पाएगी और 2001 जैसे अटैक कभी नहीं आपाएंगे उसके बाद हमने एक पूरे देश को संदेश एक यूनिटी का संदेश तो दिया कि हमारी हमारा लोग तंत्र को कोई हरा नहीं सकता है और डिमॉक्रासी इस इंविंसिबल परंतु मुझे लगत है इसको पुना हम स्वरन करते रहे और आगे भी कभी हमारे देश की एकता और एक जुत्ता पे कोई आहत नहीं हाए यह हम सबका सामुएक प्रयास रहना चाहेगा माने पदान मंत्री नरेंदर मोदी जी के नित्रतों में आज भारत एक बहुत आत्म विश्वास के साथ बहुत तेज गती से विकास की प्रवा में आगे बढ़ रहा है इसमें कई सारे मौके आते हैं हम सबको जिसमें एक हवाज से देशित और जनरित को आगे लेके जा सकते हैं और मैं समझता हूँ जो हमने पुराने लेसन सीखे हैं उससे हमें आगे के भविश्यक को बनाने में और अच्छा बल मिलेगा जैसे कि जब एमर्जेंसी आई थी और एक पिकार से भारत के लोग तंत्रे के कई सारे प्रावधान रोग दिये गए थे उन पे अंकुष लगा दिया गया था तम बाने अटल ब्यारी वाजपई जी ने कहा था अनुसाशन के नाम पर अनुसाशन का खून भंग कर दिया गया संग को कैसा चड़ा जनूर और मैं समझता हूँ यह एक बहुत वेक अप कॉल था पूरे देश के लिए कई सारे हमने इसमें से सबक सीखे और आगे चलके जो 42nd constitutional amendment था उसको भी फिर पुना बदला गया 44th amendment 1978 में आने से 1978 में जो fundamental rights हमारे अधिकारों के उपर जो अनकुष लगा था उसको पुना एक बा अधिया और बाद में तो कई सारे मौके आए जिसमें सदन ने भी और कोटों ने भी भारत की जो basic principles हैं हमारे आजादी के हमारे सम्मिदान के उसको कोई आहत ना पहुंचे उसके लिए कई सारे कदम हम सबने और देशवासियों ने उठाए है माने अद्दक जी कई सारे ऐस कर रहे है कि उन कानूनों को भी बदला जाए उनको contemporary आधुनिक बनाए जाए आज के बदलेवे परिपेक्ष में कैसे वो relevant हो उसके लिए प्रयाज सभी सरकारे करती हैं Companies Act पहले 1956 में था तो पूरी तरीके से license राज को बल देता था उसको बदला गया 2013 में और कई सारे measures जिससे उद्योग व्यापार को और बल मिल सके उसमें भी समय समय पे कई सारे और बदलाव 2014 से 2022 तक लाए गए हैं जिससे आज ease of doing business को और ease of living को हमने अपनी प्रात्मिक्ता बनाते हुए देश को आगे बढ़ाने का काम किया है जो नई Parliament की building बनी है ये भी अपने आप में द सबका सादर आधूनिक्ता से पूरा योग और आगे भविश्यक की जो जरूरत है उसको पूरा करने वाला ये नया वास्तु मैं समचता हूं पूरे विश्व में एक भारत के लिए एक नई उत्सा और उमंग के साथ आगे जाने का एक संदेश पहुचाएगा ऐसे ही पिछ नया यशो भूमी दो और बड़े सेंटर्स का उधाटन माने प्रदान बंक्री नरेंद्र बोधी जी ने किया है ये दोनों नए भारत के प्रतीत के रूप में देश को आगे लेके जाएंगे अब हमारा देश विश्वस थरियक फेर्स, एग्जिबिशन्स, कन्वेंशन्स कॉन्फरेंसिस कर पाएगा और उसका हमने जीता जागता एक सुरूप G20 लीडर समिट में भी देखा ये सब में अब इस देश को आगे लेके जाने के लिए समावेशी और एक प्रकार से पारदर्शता के प्रतीक के रूप में लोगों की आशाय पेक्षाय पूरा करने के लिए सब का प्रयास है और हम सब मिलके इस प्रयास में जुड़े देशवासियों का विश्वास जीते और देशवासियों को एक कर्तव भावना से जो पांच प्रंड माने पदान बंत्रीजी ने आजादी के अमरे तोंसब में लाल किले से दिये थे कि हम सब 140 क्रोड देशवासी कर्तव भावना से देश की एकता और एकजुत्ता को समाले देश को गुलामी की मानसिक्ता से मिकाले हमारे इतियास से जो सीखने को मिला है जो हमारे इतियास में हमारी परंपराओं में हमारी जो रिच कल्चर और हेरिटेज पारिवारिक वैल् आगे लेके जाएं नारी शक्ती का सनमान करें और एक रश्टाचार मुठ भारत भारत को विक्सित भारत बनाने के लिए हम सब संकल्प लेके आगे चलें इस इच्छा के साथ इस सदन में भी ये आज का विशय हम सब चर्चा करें हम सब डॉक्टर बाबा साहिब हम्मेटकर का जो एक समिदान सभा इसेंबली में भाशन था जिसमें उन्होंने का था and I quote, where constitutional methods are open there can be no justification for unconstitutional methods. मैं सबता हूँ, ये बड़ा अच्छा वाक्या है जो हम सब को याद दिलाता रहते हैं कि आगे चलके भी ये सदन अपनी गरिमा रखके इतिहास के पन्नों से बहुत कुछ हमें सीखने मिला हमारे सबके अपने हपने हनुबव रहे अच्छे अच्छे विचार आते हैं जब हम पुराने दिन इस सुद्र सदन में याद करते हैं इस बहुत महतोपूर्ण कक्ष में जो जो पल गुजारे हम सबने मिलके उन सबको जब यादगाश के रूपे हम सवारे लेकिन जब नए भवन में जाते हैं नए वास्तु में जाते हैं नई सोच के साथ इस देश की दिशा और दिशा को नया रूप देने के लिए भारत के 140 करोड लोगों की आशाय हम सब संकल्प लेके प्रतिबत्ता के साथ नए सदन में प्रवेश करेंगे कल उसके लिए मैं आप सभी को तहे दिल से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और नए सदन पे शुब कामना है देता हूँ